जर्मास्टमी के उसर पर नौइमबाई में दही हंडी की धूम रही। सानपाड़ा में बीजेपी यवानेता पांडूरंग आमले द्वारा युजित सोने की दही हंडी सबसे अधिक सुर्खियों में रही। यहां कॉटन ग्रीन के अभिनंदन गुबिंदा पथक ने आठ थर लगाकर सलामी दी और दही हंडी फोड़ते हुए नया इतिहास रश्टिया। यहां मुक्यतिती के तोर पर मौजूद बीजेपी के जिला महमंतरी निलेश्ट मात्रे ने गुबिंदा पथकों का जम कर हौस्णा बढ़ाया और स्वरन दही हंडी के जरिये गुकुलास्टमी को यादकार बनाने वाले इवास समाज से भी पांडूरंग आमले की सरहना की देखिये छलकिया न वहत्व कि दो आखिये ज़तीजा पड़ा प्रभाग तीस में इस बार का सोनेरी दही हंडी उस्सो तेखने लायक रहा। दर्जनों गोविंदा पथकों ने सलामी दी और पुरस्कार जीता। हरा कि कॉटन ग्रीन के अभिनंदन गोविंदा पथक ने आठ थर लगा कर यहां सलामी दी और दैहंडी फोड़ते हुए नया इतिहास बना लिया। उन्होंने विजेता बनने पर कैसे खुसी जाहिर की आईए सुनाते है। अभिनंदन फेरबंदर कोटंगरीन यह मंड़ा है। यह आमचे पहले आठ थर रहे। यह आमचे जवाज आता हमचे तौरेशी हो वर्ष है यह गोईंदेचा। आमचे इच्छा होती आठ थर चीति आम यहा वर्षी पुर्ण केली। इस आगा मुलान ची इच्छा होती। आनि आमचे जवाज आता हमचे जवाज आता हमचे इच्छा होती। वहीं उस्वा के प्रमुखतिती और बीजेपी के जिला महमंत्री निलेश मात्रे ने गोबिंदा पत्कों को पुरुषकार देते हुए उनका होश्णा बढ़ाया। और श्वर्न दही हंडि उस्वा आयुजित करने वाले इवाज समास्चे भी पांडूरंग आमले की सराहना की। वहीं क्रिष्ण जनमास्टमी पर सोने की दैहंडी रखकर यादगार उस्वा बनाने वाले इवा समास्चे भी पांडूरंग आमले ने विधायक मंदाताई मात्रे के मार्गदर्शन के लिए अभार जताती हुए कहा कि अगली बार का दही हंडी उस्वा और भी एतिहासिक एवम यादगार बनाएंगे। उन्होंने सोने की दैहंडी जीतने वाले अभिनंदन गोविंदा पथक को भी बधाई आ दी। अविधायक मंदाताई मात्रे येंचा मार्गदर्शन उस्वा आज आमी इते हाब भुवेध costume कारग्रमाने मित्थ अज असंक्य गोईंदा पत्क जब लो विर्शेवन अधी गोईंदा पत्क इते आले ओटे आनी मगत पसुन तुमी बगता है निलेज जादा सुदा आमचा बरोर आमचा मोटे भावसर के आमचा पाटीशी उबे आहे आनी पुदिल काला सुदा तैमनी आश्वसर निलेला आ आनी जसीज जासत गरदी आमचा इता जोहिल आसामी आश्वसर निलेओ तैमनी आश्वसर निलेज जादा आमचा आश्वसर आसावा इस तेन्ना आमचा आपरिक्सा है झाल झाल लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइब को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए